नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से Sharda Classes Sikar में। जैसा कि आपको पता ही है, ldc भर्ती से रिलेटेड और राजस्थान की किसी भी एग्जाम से रिलेटेड अपडेट्स आपको यहाँ मिलती रहती है। आज हम अपडेट देंगे, आज की जो बात करते हैं वो ldc भर्ती 2013 को लेके बात करते हैं। आज की न्यूज़पेपर की दैनिक भास्कर की क्लिप है, आप यहाँ अगर देख पा रहे होंगे तो ये आज की डेट की ही क्लिप है। कनिष्ठ लिपि सीधी भर्ती 2013 की प्रतीक्षा सूची में चयनित 26 में से 21 को चयन पत्र वितरित किए। तो इस बार हालांकि आपने देखा होगा तो ldc भर्ती 2013 को लेके बहुत अजीब अजीब से आपने न्यूज़ें भी देखी होगी। जैसे कल आपने एक जयपुर की न्यूज़ एक वीडियो रिकॉर्ड करके मैंने बताया था कि वहाँ 22 कैंडिडेट को सेलेक्ट तो किया है, लेकिन उन्होंने ये भी कह दिया कि हम आपको ज्वाइनिंग नहीं दे सकते क्योंकि हमारे पास पद नहीं है। जबकि ऐसा नहीं है कि वहाँ पद नहीं है, तीन सौ सौ पद ऐसे हैं जो अभी भी खाली हैं। ऐसा कुछ कैंडिडेट कह रहे हैं कि मैम जितनी लिस्ट थी उतने उतने पदों की वैकेंसी निकाली ही नहीं गई है। इसके अलावा जयपुर से एक प्रोविजनल लिस्ट भी निकाली गई। तो ये अजीब से कनेक्शंस भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। यहाँ हम बात करते हैं, आज जो न्यूज़ है वो टोंक जिले की न्यूज़ है और आप इस न्यूज़ में अब अगर देखेंगे तो जिला परिषद टोंक की ओर से सोमवार को पंचायत पंचायती राज विभाग में कनिष्ठ सीधी भर्ती 2013 के परीक्षा सूची से चयनित 26 में से 21 अभ्यर्थियों को चयन पत्र वितरित किए गए। इस दौरान जिला परिषद कार्यालय में जिला प्रमुख सरोज बंसल एवं अतिरिक्त मुख्य कार्यकारी अधिकारी मुरारी लाल शर्मा की ओर से चयनित कनिष्ठ लिपि अभ्यर्थियों का माला पहनाकर मुँह मीठा करवाकर चयन पत्र सौंपे गए। तो ये एक अच्छी न्यूज़ भी है। जिन कैंडिडेट्स का जिला परिषद टोंक में सिलेक्शन हुआ है उनके लिए ये बहुत अच्छी न्यूज़ है कि उनको इतना सम्मान के साथ उनको ये एक्सेप्ट किया गया है, ये पत्र सौंपा गया है। इसके बाद हम आगे बात करते हैं तो ईमानदारी और कर्तव्य निष्ठा के साथ कार्य करने का संदेश दिया है। इस दौरान जिला प्रमुख ने चयनित अभ्यर्थियों को संबोधित करते हुए कहा कि सभी अभ्यर्थी जनता का कार्य पूरी ईमानदारी और कर्तव्य निष्ठा के साथ करें। सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ जनता तक पहुंचाने में तथा उनका कार्य करवाने में पूरी मदद करें। ये इन्होंने एक संदेश दिया है, अच्छा संदेश दिया है। ऑब्वियसली बात है कि जब आपको अपॉर्चुनिटी मिली है जन सेवा करने की तो ईमानदारी से करनी चाहिए और मुझे उम्मीद है कि आप सब करेंगे भी जिनका भी सिलेक्शन होगा। अपडेट कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और इसी प्रकार की छोटी बड़ी अपडेट जानने के लिए चैनल के साथ बने रहें। Thank you so much friends for watching this video.